खून बढ़ाने का पावरफुल नुस्खा। पहला, तकिए के बिना सो जाने से कमर का दर्द कम होता है और रीढ़ की हड्डी मजबूत होती है। दूसरा, अगर आपको भूख ना लगे और भूख लगने पर खाने का भी दिल ना करे तो गुड़ का इस्तेमाल करो। तीसरा, गर्म पानी से नहाओगे तो बाल कमजोर होंगे। चौथा, पानी कम पीने से होंठ काले होते हैं। पांचवा, जो हर रोज खाली पेट एक टमाटर खाता है उसके बाल कभी सफेद नहीं होते। छठवां, मसूर की दाल ज्यादा से ज्यादा खाएं, ये पेट की बीमारियों से राहत दिलाती है। सातवां, ज्यादा लस्सी पीने से जोड़ों में दर्द की शिकायत हो जाती है। आठवां, पानी में हरी इलायची उबालकर पीने से बुखार उतर जाता है। नौवां, ज्यादा ठंडा पानी पीने से बुढ़ापा जल्दी आता है। दसवां, जिनका हाजमा ठीक ना रहता हो उनको हर रोज गन्ने का रस पीना चाहिए। ग्यारहवां, उबाले हुए पानी के साथ दवाई लेने से दवाई जल्दी असर करती है। बारहवां, खून की कमी हो जाए तो सलाद में हर रोज चुकंदर खाए। तेरहवां, जो रात को ज्यादा देर तक जागते हैं उनको पागलपन की बीमारी का खतरा होता है। चौदहवां, हफ्ते में एक बार शरीर पर तेल की मालिश जरूर करो, उससे शरीर में चुस्ती आती है। पंद्रहवां, केला ब्लड प्रेशर कंट्रोल करता है। सोलहवां, जली हुई जगह पर अंडे की सफेदी लगा देने से छाले नहीं पड़ते। सत्रहवां, सरसों का साग खाने से खून की कमी नहीं होगी। अठारहवां, नींबू, अजवाइन और सूखे मेवे शुगर के मरीजों के लिए रामबाण है। उन्नीसवां, मछली खाने वाले लोग दिल की बीमारी से बचे रहते हैं। बीसवां, नीम का रस पीने से मुहासे नहीं निकलते। इक्कीसवां, ज्यादा खाना खाने से दिल कमजोर हो जाता है। बाईसवां, हर रोज दही खाने से पेट की तमाम बीमारियां दूर हो जाती है। तेईसवां, दूध के साथ खजूर खाने से भूलने की बीमारी खत्म हो जाती है। चौबीसवां, खाने से पहले कोई भी एक फल खाओ, जिंदगी भर शरीर में कोई कमजोरी नहीं होगी। पच्चीसवां, गाय का कच्चा दूध चेहरे पर लगाने से चेहरे का रंग निखरता है। छब्बीसवां, स्ट्रॉबेरी खाने से कब्ज और सीने की जलन से निजात मिलती है। सत्ताईसवां, चटनी में काला नमक डालने से चटनी काफी दिन तक खराब नहीं होगी। अट्ठाईसवां, चमेली का फूल सूंघने से गले में बलगम नहीं आती। उनतीसवां, हंसना दिमाग में तनाव को कम करता है। तीसवां, सोने से पहले अदरक का टुकड़ा खाने से पेट बाहर नहीं आएगा। इकतीसवां, रात को पानी में इमली भिगो दें, फिर उस पानी से बाल धो लें और बादाम या नारियल के तेल की मालिश करते रहे, बाल लंबे और घने हो जाएंगे। बत्तीसवां, खजूर खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए, हाजमा बिगड़ जाता है। तैंतीसवां, गाजर का इस्तेमाल करते रखने से दिल के मरीजों को फायदा होता है।
चौंतीसवां, तुलसी के पत्ते चबाने से पेशाब की जलन से आराम आ जाता है। पैंतीसवां, पेट की चर्बी को कुछ दिनों में पिघलाना है तो पानी में संतरे के बीज डालकर पी लो। छत्तीसवां, सुबह बासी मुंह 50 ग्राम प्याज का रस पीने से गुर्दे की पथरी टूटकर बाहर आ जाएगी। सैंतीसवां, पालक से सांस की नली और फेफड़ों की खराश दूर होती है। अड़तीसवां, दही के साथ बादाम खाओ, ताकत आएगी। उनतालीसवां, ग्रीन चाय में लहसुन डालकर पीने से शरीर में ताकत आएगी। चालीसवां, ज्यादा ठंडे पानी का इस्तेमाल करने वाले लोगों को हार्ट अटैक होता है। इकतालीसवां, कच्चा दूध हड्डियों को मजबूत करता है। बयालीसवां, पान के पत्ते चबाओ, दिमाग खुल जाएगा। तैंतालीसवां, अगर चाहते हो कि जल्दी बुढ़ापा ना आए तो खाने में पिसी हुई अदरक का इस्तेमाल करो। चवालीसवां, चावल हमेशा कम खाओ, दमे की बीमारी नहीं होगी। पैंतालीसवां, कपड़े पर दाग धब्बे लग जाए तो नींबू से धोएं। छियालीसवां, नींद ना आती हो तो रात में मखाने दूध में पकाकर खाएं और पांव के तलवों की तेल से मालिश करें। सैंतालीसवां, मूली के पत्ते चबाने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। अड़तालीसवां, खाने से एक घंटा पहले पानी पी लो और खाने के दौरान पानी ना पियो, पाचन तंत्र सही रहेगा। उनचासवां, चने की दाल के पानी से छह दिन तक मुंह धोए सांवला रंग दूध जैसा हो जाएगा। पचासवां, अगर चाय पीनी है तो खाने के एक घंटे बाद पीना चाहिए। इक्यावनवां, अगर आपको तेजाब बनता हो और बार बार गले में मिर्ची टेस्ट महसूस हो तो ऐसे में खरबूजे खाओ, कब्ज और जलन में आराम मिलेगा। तो दोस्तों, आपको ये टिप्स कैसे लगे आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना।